हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग। आप सभी का Rci Defence Academy के ऑनलाइन क्लास में हार्दिक स्वागत है। और आप सभी ने देखा है पिछली क्लास में हमने जो पढ़ा था वो क्या था, हमने चाल, स्पीड, चाल क्या होती है, चाल के कितने प्रकार होते हैं। और इस क्लास के अंदर हम अगला टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं जिसको बोला जाता है वेग। चाल के बाद अगला टॉपिक आता है अपने पास में वेग। वेग, वेलोसिटी। वेग किसे कहा जाता है या वेलोसिटी किसे कहा जाता है। तो वेग क्या होता है, जैसे हमने चाल के अंदर देखा था चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, ऐसे ही वेग क्या होता है, तो वेग होता है बच्चों विस्थापन में परिवर्तन की दर। विस्थापन में परिवर्तन, विस्थापन में परिवर्तन की दर को वेग कहा जाता है, वेग कहा जाता है। विस्थापन में परिवर्तन की दर को वेग कहा जाता है। अर्थात हम ये बोल सकते हैं कि इकाई समय में किसी पिंड का विस्थापन, किसी पिंड का विस्थापन उसका वेग कहलाता है, उसका वेग कहलाता है। अब मान लो वेग को हम डिनोट करते हैं v से, तो वेग बराबर कितना हो जाएगा, वेग बराबर हो जाएगा विस्थापन बटे समय, विस्थापन बटे समय। कुल विस्थापन जो भी हुआ और उसको जो भी समय लगा विस्थापन को होने में वो क्या कहलाता है, उसका वेग कहलाता है। तो वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय। विस्थापन कितना है और कितना समय लिया है, या फिर इसी को हम डिनोट कर सकते हैं del x upon del t, मतलब x2 minus x1 upon t2 minus t1। ये इसका जनरल फॉर्मूला होता है। जब हम आगे इसकी इक्वेशन पढ़ेंगे तो उसके अकॉर्डिंग निकालेंगे हम, तो हमारे पास में ये निकल के आएगा। तो वेग क्या हो गया, वेग हो गया विस्थापन में परिवर्तन की दर को वेग कहा जाता है, या इकाई समय में किसी भी पिंड का विस्थापन क्या कहलाएगा, उसका वेग कहलाएगा। अगली बात आती है कि जो वेग है वो उसका मात्रक क्या होता है। तो वेग का मात्रक क्या होगा, वेग का मात्रक क्या हो जाएगा, देखो वेग बराबर क्या होता है, विस्थापन बटे समय। अब विस्थापन बटे समय होगा तो विस्थापन क्या होता है, विस्थापन के मात्रक क्या होता है, विस्थापन का मात्रक होता है मीटर और समय के लिए होता है सेकंड। तो इसका मात्रक क्या बन गया, इसका मात्रक बन गया metre per second, metre per second.
नेक्स्ट है अपने पास में ये कौन सी राशि है, कौन सी क्वांटिटी होती है, जो वेग है वो कौन सी क्वांटिटी होती है, सदिश है, अदिश है, प्रतिदिश है, कौन सी राशि होती है। तो हमें पता है विस्थापन जो है, विस्थापन कौन सी राशि होती है, विस्थापन होती है सदिश राशि। और इसी के अकॉर्डिंग वेग भी क्या है अपने पास में, वेग भी एक सदिश राशि होती है। मतलब ये कौन सी क्वांटिटी है, ये एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। तो इसका मात्रक हो गया मीटर पर सेकंड। कौन सी राशि होती है, मीटर, ये सदिश राशि होती है। नेक्स्ट आता है अपने पास में विमा, डायमेंशन क्या होती है इसकी, तो इसकी डायमेंशन क्या हो जाएगी, देखो फॉर्मूला क्या होता है, मात्रक क्या होता है इसका, मीटर पर सेकंड। तो मीटर पर सेकंड के अकॉर्डिंग इसकी विमा क्या बन जाएगी, ये इसकी विमा कहलाएगी। ठीक है बच्चों, तो ये होता है वेग क्या होता है, वेग का मात्रक क्या होता है, वेग कौन सी राशि होती है और इसकी विमा क्या होती है। उसके बाद में इसके अंदर एक मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट ये आता है कि जो वेग है, जैसे हमने ये पढ़ा था कि जो विस्थापन है, विस्थापन क्या हो सकता है, विस्थापन धनात्मक भी हो सकता है, विस्थापन ऋणात्मक भी हो सकता है और विस्थापन शून्य भी हो सकता है। तो इसी के अकॉर्डिंग जो वेग है, वेग भी क्या हो सकता है, वेग धनात्मक, ऋणात्मक अथवा शून्य हो सकता है। वेग धनात्मक, ऋणात्मक अथवा शून्य हो सकता है। वो निर्भर करेगा किसके ऊपर, विस्थापन के ऊपर। कि विस्थापन अगर ऋणात्मक है तो उसके अकॉर्डिंग ये ऋणात्मक हो जाएगा, विस्थापन अगर शून्य है तो वेग भी शून्य हो जाएगा, और विस्थापन धनात्मक है तो ये वेग भी क्या हो जाएगा, धनात्मक हो जाएगा। तो ये तो थे अपने पास में क्या कि वेग होता क्या है, वेग का मात्रक क्या है, वेग की विमा क्या होती है, कौन सी क्वांटिटी होती है ये। अगला पॉइंट आता है अपने पास में कि जो वेग है, जैसे हमने चाल पढ़ी थी तो चाल के अंदर क्या था, चाल के अलग अलग प्रकार थे, वैसे ही जो वेग है, वेग के भी अलग अलग प्रकार होते हैं। वेग के भी प्रकार होते हैं, कौन कौन से होते हैं, types of velocity, types of velocity. तो वेग के प्रकार कौन कौन से प्रकार होते हैं, तो देखो जैसे हमने चाल के अंदर पढ़ा था, चाल के अंदर पहला पढ़ा था एक समान चाल, ऐसे ही वेग के अंदर भी आता है अपने पास में एक समान वेग, एक समान वेग, यूनिफॉर्म वेलोसिटी, यूनिफॉर्म वेलोसिटी, एक समान वेग। तो इसको ध्यान से समझना, जैसे हमने चाल के अंदर तो ये देखा था कि चाल एक समान चाल कब होती है, एक समान चाल होती है जब कोई पिंड समान समय अंतराल के अंदर समान दूरी तय कर रहा हो तो उसकी चाल को हम बोल देंगे एक समान चाल। लेकिन चाल जो थी वो थी एक अदिश राशि, जबकि वेग जो है वो है एक सदिश राशि। तो इसके अंदर कॉन्सेप्ट है एक समान वेग कब होता है? तो एक समान वेग होता है, एक समान वेग होगा यदि कोई पिंड एक निश्चित परिमाण के साथ एक निश्चित दिशा, यदि कोई पिंड एक निश्चित परिमाण के साथ एक निश्चित दिशा में गति करता है, निश्चित दिशा में गति करता है, अर्थात निश्चित परिमाण और निश्चित दिशा। क्यों? क्योंकि वेग जो है वो सदिश राशि है। अब वेग सदिश राशि है तो इसके अंदर परिमाण भी होगा और दिशा भी होगी, इसका मैग्नीट्यूड भी होगा और इसकी डायरेक्शन भी होगी। तो मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन जो है वो यदि दोनों कांस्टेंट हैं तभी हम क्या बोलेंगे कि एक समान वेग है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी है। जैसे कोई पिंड सरल रेखा के अंदर Straight Line Motion के अंदर चलता है और उसकी स्पीड मान लो हमारे पास में मैग्नीट्यूड जो है वो कितना है, 20 मीटर पर सेकंड है। अब इस 20 मीटर पर सेकंड के मैग्नीट्यूड के साथ, कांस्टेंट मैग्नीट्यूड के साथ वो इस डायरेक्शन के अंदर, इस डायरेक्शन के अंदर ऐसे चल रहा है, न तो उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है, न ही उसका परिमाण चेंज हो रहा है, न ही उसका मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, तो हम उसको क्या बोलेंगे, एक समान वेग कहेंगे। अर्थात वेग समान वेग तभी हो सकता है जब हमारे पास में मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों कांस्टेंट रहे। यदि इनमें से कोई भी एक चीज बदल जाती है या दोनों बदल जाती है तो हम उसको एक समान वेग नहीं बोल सकते। <clears throat> इस प्रकार पहला तो देखो इसके अंदर एक समान वेग कब संभव हो सकता है, तो एक समान वेग तभी संभव होगा जब निश्चित परिमाण होगा, निश्चित दिशा होगी। अब निश्चित परिमाण और निश्चित दिशा कब हो सकता है? सरल रेखीय गति में। तो यह केवल सरल रेखीय गति में ही, सरल रेखीय गति में ही संभव है। अर्थात एक समान जो वेग है वो केवल और केवल सरल रेखीय गति के अंदर ही हो सकता है, दूसरी गति के अंदर ये संभव नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, आगे पढ़ेंगे इसके अंदर। जैसे मान लो मैं इसी के अंदर एक एग्जांपल दे दूं कि ये कोई पिंड है जो वर्ताकार पथ पर 20 मीटर पर सेकंड की परिमाण से गति कर रहा है, तो इसके अंदर हमें दिख रहा है कि इसके अंदर ये जो परिमाण है ये तो इसका नियत है, लेकिन वर्तीय गति होने के कारण प्रत्येक बिंदु पर इसका जो दिशा है वो परिवर्तित हो रही है। अब दिशा परिवर्तित हो रही है तो इसका मतलब ये एक समान वेग नहीं होगा। तो एक समान वेग कब हो सकता है? एक समान वेग केवल और केवल सरल रेखीय गति में ही संभव हो सकता है, जिसके अंदर भी केवल निश्चित परिमाण और निश्चित दिशा होनी चाहिए। दूसरा पॉइंट आता है इसी के अंदर। अब देखो इसका परिमाण जो है वो भी निश्चित है और दिशा भी निश्चित है। अब हम आगे पढ़ेंगे एक चीज, त्वरण क्या होता है, एक्सेलरेशन क्या होता है। तो एक्सेलरेशन पढ़ेंगे हम चेंज इन वेलोसिटी, मतलब वेग में परिवर्तन की जो दर है वो त्वरण कहलाएगा। अब वेग में परिवर्तन यदि होता है तो ही त्वरण होगा, वेग में परिवर्तन नहीं होगा तो त्वरण नहीं होगा। और हमें पता है एक समान वेग के अंदर ये जो परिमाण है, इसका मैग्नीट्यूड है वो भी कांस्टेंट है और इसकी डायरेक्शन भी कांस्टेंट है, मतलब वेलोसिटी के अंदर कोई चेंज हो ही नहीं रहा। अब वेलोसिटी के अंदर चेंज नहीं हो रहा, इसका मतलब क्या नहीं होगा, एक्सेलरेशन नहीं होगा। एक्सेलरेशन नहीं होगा तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि एक समान वेग में त्वरण शून्य होता है। एक समान वेग में त्वरण शून्य होता है, क्योंकि त्वरण जो हम पढ़ेंगे आगे उसकी परिभाषा के अनुसार वेग में परिवर्तन होना चाहिए, और एक समान वेग के अंदर वेग में कोई भी परिवर्तन नहीं है, उसका मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट है, उसकी डायरेक्शन भी कांस्टेंट है। तो एक समान वेग के साथ जब कोई पिंड गति करता है तो उसका त्वरण शून्य होता है। जैसे ये बोल दिया जाए, एक ये क्वेश्चन आया था पीछे एयरफोर्स के अंदर कि कोई पिंड है वो 50 मीटर पर सेकंड की स्पीड से सीधी रेखा के अंदर गति कर रहा है, तो उसके ऊपर लगने वाला बल कितना है। उसके ऊपर बल पूछा गया था कि उसके ऊपर बल कितना लग रहा है। तो देखो, जब भी कोई पिंड सरल रेखा के अंदर गति करता है और उसका वेग निश्चित होता है, एक समान वेग होता है, तो एक समान वेग के अंदर हमें पता है त्वरण शून्य होता है। अब त्वरण शून्य होगा तो उसके ऊपर लगने वाला जो नेट बल है, जो कुल बल है, वो भी क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। क्यों? क्योंकि हमें पता है F is equal to ma, और A की वैल्यू हम क्या रखेंगे, जीरो रखेंगे, तो F भी क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये जब पिंड इस दिशा के अंदर एक निश्चित परिमाण के साथ गति कर रहा है तो इसके ऊपर बल तो है, लेकिन जो नेट बल है, जो कुल बल है, वो क्या है, इसके ऊपर शून्य हो रहा है। शून्य क्यों हो रहा है? क्योंकि ये एक समान वेग से गति करता है। तो एक समान वेग क्या होता है? एक समान वेग का मतलब होता है जब न तो पिंड का मैग्नीट्यूड जो है, परिमाण जो है वो परिवर्तित हो और न ही उसकी दिशा परिवर्तित हो, तो ही क्या होगा, एक समान वेग कहलाएगा। और एक समान वेग के अंदर ध्यान रखना, एक समान वेग सरल रेखीय गति में ही संभव होगा, दूसरी गति के अंदर ये संभव नहीं हो सकता। और इसके अंदर त्वरण क्या रहता है, शून्य रहता है। तो ये तो था एक समान वेग। नेक्स्ट हम देखते हैं असमान वेग। असमान वेग, असमान वेग, नॉन यूनिफॉर्म वेलोसिटी, असमान वेग। तो एक समान वेग के अंदर हमने देखा कि एक समान वेग के अंदर जो पिंड गति कर रहा है उसका परिमाण, मैग्नीट्यूड और उसकी डायरेक्शन दोनों क्या है, नियत है। अब बात आती है असमान वेग की। तो असमान वेग के अंदर होता है कि जब कोई पिंड गति की अवस्था में हो, जब कोई पिंड गति की अवस्था में हो और उसका या तो परिमाण या दिशा या दोनों समय के साथ परिवर्तित होते हैं, दोनों समय के साथ परिवर्तित होते हैं, तो उस वेग को असमान वेग, तो उस वेग को असमान वेग कहा जाता है। मतलब जब भी कोई पिंड, जैसे मान लो कोई पिंड है, वो सरल रेखीय गति के अंदर चलता है। अब इसकी जो प्रारंभिक चाल है, मान लो मैं u से लिख लूं इसको, ये 20 मीटर पर सेकंड है, परंतु t is equal to 10 second के बाद इसकी जो चाल है वो 50 मीटर पर सेकंड हो जाती है। मतलब इसका जो मैग्नीट्यूड है वो चेंज हो गया। तो मैग्नीट्यूड चेंज होने का मतलब क्या हो गया, ये असमान वेग हो गया। दूसरा, जैसे मान लो कोई पिंड है वो वर्तीय गति करता है, वर्तीय गति करता है। अब इस वर्तीय गति के अंदर मान लो हम ये कहते हैं कि इसकी जो परिमाण है वो 20 मीटर पर सेकंड है, लेकिन इसकी जो दिशा है वो परिवर्तित हो रही है। तो इस प्रकार से ये जो एग्जाम्पल हैं, ये जो हमारे पास में असमान वेग के क्या कहलाएंगे, असमान वेग कहलाएंगे। असमान वेग के एग्जाम्पल होते हैं जिसके अंदर या तो क्या हो जाए, परिमाण बदल जाए या दिशा बदल जाए या फिर दोनों ही परिवर्तित हो रहे हों, तो उसको क्या बोला जाता है, उसको असमान वेग कहा जाता है। और इसके अंदर हमें पता है असमान वेग में त्वरण शून्य नहीं हो सकता।
असमान वेग में त्वरण कभी भी शून्य नहीं हो सकता। जैसे मान लो हम ये एग्जांपल लें, इसके अंदर हम ये बोल दें कि ये 20 मीटर पर सेकंड कांस्टेंट मैग्नीट्यूड के साथ में चल रहा है ये, तो इसका मैग्नीट्यूड तो कांस्टेंट है, इसका परिमाण तो नियत हो गया, लेकिन इसकी दिशा परिवर्तित हो रही है। तो दिशा परिवर्तित होने के कारण भी क्या होगा, इसके अंदर त्वरण होगा। जो हम वर्तीय गति करेंगे तो उसके अंदर वर्तीय गति के अंदर हम पढ़ेंगे तो कि दो प्रकार के त्वरण होते हैं, एक स्पर्श रेखीय त्वरण होता है, एक अभिकेंद्रीय त्वरण होता है। अभिकेंद्रीय त्वरण होता है। तो वर्तीय गति के अंदर कभी भी त्वरण शून्य नहीं होता, चाहे उसका परिमाण क्या हो जाए, नियत हो जाए। क्यों? क्योंकि उसकी दिशा परिवर्तित हो रही है और दिशा परिवर्तन के कारण ही क्या होता है, वहां पे त्वरण रहता है। जबकि यहाँ की बात करें हम तो यहाँ पे क्या है, अपने पास में परिमाण परिवर्तित हो रहा है, परिमाण परिवर्तित हो रहा है, तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे भी क्या होगा, त्वरण रहेगा। क्यों? क्योंकि परिमाण इसका बदल गया। तो ये क्या होता है, ये असमान वेग होता है। अगला आता है अपने पास में औसत वेग। औसत वेग, एवरेज वेलोसिटी, औसत वेग, एवरेज वेलोसिटी। औसत वेग क्या होता है, तो हमने पढ़ा था पीछे कि जो चाल होती है, चाल के अंदर हमने पढ़ा था कि औसत चाल क्या होती है, कुल दूरी बटे कुल समय। तो ऐसे ही क्या हो जाएगा, औसत वेग क्या हो जाएगा, कुल विस्थापन, कुल विस्थापन बटे कुल समय, उस विस्थापन को होने में लिया गया समय, उस विस्थापन को होने में लिया गया समय और उसका जो कुल विस्थापन है वो क्या होता है, औसत वेग कहलाता है। जैसे देखो, मान लो एक पिंड है, वो ए बिंदु से बी बिंदु तक जाता है। अब ए बिंदु से बी बिंदु तक के बीच की जो दूरी है वो 10 मीटर है। ए से बी के बीच की दूरी 10 मीटर है और इसको यहां से यहां तक जाने में जो समय लगा वो 10 सेकंड का लगता है, 10 सेकंड का लगता है। लेकिन ये क्या करता है, ये बी बिंदु पर जाने के बाद में वापिस एक बिंदु सी पर आता है जो बी से 2 मीटर की दूरी पर है। बी से सी बिंदु पर आता है और बी से सी के बीच की जो दूरी है वो 2 मीटर है। तो इसके अंदर हम ये पूछ लिया जाए कि इसकी औसत चाल क्या है, औसत चाल क्या है, तो औसत चाल का तो हमें पता है, औसत चाल तो होती है कुल दूरी, कुल दूरी बटे कुल समय। तो हम निकाल सकते हैं कुल दूरी का, तो हमें पता है कुल दूरी कभी भी क्या नहीं हो सकती, ऋणात्मक नहीं हो सकती, शून्य नहीं हो सकती। तो कुल दूरी कितनी हो जाएगी, ए से बी पर गया वो 10 मीटर और बी से वापस सी पर आया 2 मीटर, तो ये कितना बन गया 12 मीटर कुल दूरी हो गई। कुल समय कितना लिया उसने, अब कुल समय कितना लिया उसने, ए से बी तक जाने में लिया उसने, ए से बी तक जाता है वो 2 सेकंड में और बी से वापस सी तक आता है वो मान लो 2 सेकंड के अंदर। तो कुल दूरी बटे कुल समय, अब कुल दूरी बटे कुल समय, कुल दूरी कितनी होगी, ए से बी तक है 10 मीटर, बी से सी तक वो फिर चला 2 मीटर, तो 10 और 2 12 मीटर तो होगी उसकी कुल दूरी। अब कुल समय कितना लिया उसने, तो ए से बी तक जाने में 10 सेकंड का समय लिया, बी से सी तक आने में उसने 2 सेकंड का समय लिया, तो कितना हो गया 12 सेकंड। तो इस तरह से उसका क्या हो गया अपने पास में औसत चाल होगी उसकी 1 मीटर पर सेकंड। परंतु यदि यहीं पर यह बोल दिया जाए कि इसका औसत वेग कितना है, तो औसत वेग के अंदर मैंने अभी बताया था औसत वेग होता है कुल विस्थापन। हमें यह देखना पड़ेगा उसका विस्थापन कितना हुआ। अब ए से बी तक गया वो 10 मीटर, बी से वापस सी पे आ गया 2 मीटर, मतलब उसका विस्थापन क्या है, प्रारंभिक बिंदु और अंतिम बिंदु, मतलब प्रारंभिक स्थिति और अंतिम स्थिति के बीच की दूरी ये। अब ये कितनी है, ये टोटल 10 है, तो ये 2 मीटर यहां से यहां तक है, तो ये कितनी बन जाएगी 8 मीटर, तो ये कितना हो गया 8। कुल विस्थापन तो ये हुआ इसका। अब कुल समय, तो ये याद रखना कुल समय इसको यहां से यहां तक जाने में लगा है 10 सेकंड और यहां से वापस आने में लगा इसको 2 सेकंड, तो कुल समय इसका ये होगा, क्योंकि कुल विस्थापन होने में समय लगा है इसको 10 और 2 12 सेकंड का समय लगा है इसको कुल विस्थापन होने में। ये मत कर देना कि यहां से यहां तक की दूरी 8 मीटर है तो इसका जो समय लगेगा वो भी 8 सेकंड लगेगा, नहीं, कुल विस्थापन होने में जो कुल समय लगा वो हमें ज्ञात करना है। तो कुल विस्थापन तो है इसका 8 मीटर, लेकिन जो समय लिया इसने ए से बी तक जाने में 10 सेकंड का लिया, बी से वापस आने में 2 सेकंड का समय लिया, तो यहाँ पे हो गया 12 सेकंड का समय। और ये कितना हो जाएगा अपने पास में, ये इसकी क्या हो गई, औसत वेग हो गया। तो ये होता है अपने पास में औसत वेग, कुल विस्थापन बटे कुल समय। कुल विस्थापन बटे कुल समय ही क्या कहलाता है, पिंड का औसत वेग कहलाता है। अगला पढ़ते हैं हम तात्क्षणिक वेग। तात्क्षणिक वेग, इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी।
तात्क्षणिक वेग। तो हमने तात्क्षणिक चाल पढ़ी थी। तात्क्षणिक चाल क्या थी? किसी भी पर्टिकुलर क्षण के ऊपर, पर्टिकुलर मोमेंट के ऊपर। ऐसे ही तात्क्षणिक वेग क्या होता है? किसी भी क्षण पर पिंड का वेग उसका तात्क्षणिक वेग कहलाता है, उसका तात्क्षणिक वेग कहलाता है। किसी भी क्षण पर पिंड का वेग उसका तात्क्षणिक वेग कहलाता है। तो इसको हम लिख सकते हैं, जैसे मान लो विस्थापन को हमने डिनोट कर लिया x से, तो ये क्या बन जाएगा dx upon dt। ये क्या कहलाएगा? इसका तात्क्षणिक वेग कहलाता है। किसी भी क्षण के ऊपर जो वेग होगा वही उसका क्या कहलाएगा? तात्क्षणिक वेग कहलाता है। तो ये थे अपने पास में क्या, वेग के प्रकार। अब इसके ऊपर एग्जाम्पल देखते हैं अपन पहले एक दो। जैसे मान लो ये बोल दिया जाए किसी पिंड का विस्थापन समीकरण, किसी पिंड का विस्थापन समीकरण x is equal to 2.4 t square है, तो इसका t is equal to 2 second पर वेग कितना है? T is equal to 2 second पर इसका वेग कितना है? तो ये t is equal to 2 second पर, पर्टिकुलर सेकंड के ऊपर पूछा है इसने, तो ये क्या होता है? ये होता है इसका तात्क्षणिक वेग। जो यहां पे वेग निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा? तात्क्षणिक वेग निकल के आएगा, क्योंकि ये इस पर्टिकुलर मोमेंट के ऊपर पूछ रहा है कि इस पर्टिकुलर मोमेंट के ऊपर इसका वेग कितना है। तो इस पर्टिकुलर मोमेंट के ऊपर वेग निकालेंगे तो हमें पता है v is equal to होता है dx upon dt। अब dx upon dt होता है तो इसे हम क्या कर सकते हैं, <clears throat> ये कितना बन जाएगा 2.5 इंटू 2 इंटू t, तो ये कितना हो जाएगा 5t। अब 5t के अंदर हमें t की वैल्यू दी है, इसने ये बोला है कि t is equal to 2 second पर वेग कितना है, तो t is equal to 2 second पर वेग कितना हो जाएगा 5 into 2 is equal to 10 metre per second. ये क्या आ गया, इसका तात्क्षणिक वेग आ गया।
तात्क्षणिक वेग आ गया इसका। ठीक है बच्चों, तो ये होता है अपने पास में वेग क्या होता है, वेग के प्रकार कितने होते हैं और उसके अलग अलग प्रकार कौन कौन से प्रकार हैं, असमान वेग, एक समान वेग, या फिर हम बोल सकते हैं औसत वेग, तात्क्षणिक वेग। अब अगली क्लास के अंदर हम पढ़ेंगे त्वरण। जब नेक्स्ट क्लास होगी तो नेक्स्ट क्लास के अंदर हम देखेंगे कि त्वरण क्या होता है, त्वरण के प्रकार कितने होते हैं। ठीक है बच्चों।